किसी ने एक बुजुर्ग से पुचा इंसान में कितनी कम्या होती है। बुजुर्ग ने कहा बे सुमाल। पर उसकी एक अच्छाई उसकी सारी कम्यों को ढाप लेती है। और वो अच्छाई है जुबान पर काबू। जैसे नदी बह जाती है और लोट कर नहीं आती उसी तरह रात और दिन मनुसे की आयू को बहा ले जाते हैं कभी ना लोटने के लिए। हर एक पल से जिंदगी की बनी है और जाता हुआ हर एक पल हमसे हमारी जिंदगी ले जाता है। वक्त को बरबाद मत करो क्योंकि जिंदगी इसी से बनी है। जो समय बचाते हैं वो धन बचाते हैं और बचाया हुआ धन पमाय हुए धन के बराबर है। अगर आपको लगता है कि हालात आपके हिसाब से नहीं है सब कुछ रेद की तरह मुट्टी से फिसल रहा है तो एक बार उन पेड़ों की तरफ जरूर देख लेना जो एक एक करके अपने सारे पत्ते को देता है। फिर भी खड़ा रहता है इस उम्मीद पर कि एक बार बहार फिर से लोटेगी। जिन्दगी परिवर्तन सिल है कभी भी परिवर्तन से घबराए नहीं बलकि उसे स्विकार करें। कुछ परिवर्तन आपको सफलता दिलाएंगे और कुछ सफल होने के गुड़ सिखाएंगे। सरीर के लिए सबसे अच्छा उपाय है सांथ दिमाग और सांथ दिमाग के लिए सबसे अच्छा उपाय है किसी भी बात को दिल पर ना लेना। जिन्दगी में हर परिसानी का कोई न कोई हल जरूर होता है और उस हल की मौजूदगी का नाम ही उम्मीद है होसला और रुटबा बनाये रखिए क्योंकि जीवन में अच्छे और बुरे दिन तो आती चाते रहेंगे कभी कभी जिन्दगी में सुकून के लिए दवा की नहीं किसी के लप्चों की जरूरत होती है जो रूप को भी सुकून दे किसी के बुरे वक्त में उसका हाथ पकड़ो सहारा दो उसे उसे हिम्मत दो और कहो मैं हूना उसका बुरा वक्त तो चला ही जाएगा मगर आप उसके प्रार्थणाओं में हमेशा के लिए सामिल हो जाओगे जिन्दगी सिखाती है कि अगर सांती चाहते हो तो किसी से सिकायत करने की वज़ा खुद को बदल लो क्योंकि पूरी दुनिया में कार्पेट विछाने से कही जादा बेहतर है कि अपने पाव में जूती पहन लेना अगर आप से कोई जलता है तो उसके जलन की कदर करो क्योंकि यही वो इंसान है जो आप हो खुद से बेहतर समझता है लोगों ने कई बार कोशिस की मुझे मिट्टी में दपनाने की लेकिन उन्हें मालूम न था कि मैं बीज हूँ आदत है मेरी बार बार उगाने की ना मैं गिरा ना मेरी उम्मीदों के मिनार गिरे पर कुछ लोग मुझे गिराने में कई बार गिरे याद रिखना जीवन में जब तक आप ड़ते रहोगे आपकी जिन्दगी का फैसला कोई और करता रहेगा काम्याबी हासिल करने के लिए अकेले ही बढ़ना पड़ता है लोग तो आपके साथ तब आते हैं जब आप काम्याब हो जाते है नशीहत वो सचाई है जिसे हम कभी गौर से नहीं सुनते और तारीव वो धोखा है जिसे हम बुरे ध्यान से सुनते है इच्छाओं का भी अपना चरित्र होता है खुद के मन की हो तो बहुत अच्छी लगती है और केसी दूसरे की मन की हो तो खटकती है आगे बढ़ने वाला ब्यक्ति किसी को बाधा नहीं पहुचाता और दूसरे को बाधा पहुचाने वाला ब्यक्ति कभी आगे नहीं बढ़ता जिन्दगी सदियों, सालों, महिनों और दीनों में नहीं बदलती जिन्दगी तो उस लमहे में बदलती है जिस लमहे में आप जिन्दगी बदलने का फैसला करते है संसार को जानने का सबसे अच्छा उपाय है कि तुम अपने आपको जानो अपनी बातों को ध्यान पुरवक को हो क्योंकि हम तो कहकर फुल जाते हैं परन्तु लोग उन्हें सदर व्याद रखते हैं क्या फर्क पढ़ता है कि हमारे पास कितनी दौलत है कितने घर, कितनी गाड़िया और कितनी जायदाद है खानी तो बस तो रोटिया ही है जीनी तो बस एक जिन्दगी है फर्क तो इस बात से पढ़ता है कि हमने कितने पल खुशी से बिताए और कितने लोग हमारी वज़ा से खुशी से जीए फिर मिलेंगे दोस्तों तब तक के लिए अपना ख्यार रखना